हाय फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग। आप सभी का मेरे इस YouTube channel nursing challengers में हार्दिक स्वागत है। आज मैं फिर एक नए टॉपिक के साथ शुरुआत करता हूं, जिसका नाम है caput succidenum and cephalehematoma. बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है और छोटा सा टॉपिक है, आप शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिए जिससे आपको समझ में आ जाए। सबसे पहले देखते हैं caput succidenum means collection of fluid. Caput succidenum की कंडीशन में फ्लूइड का कलेक्शन हो जाता है। नेक्स्ट है स्वेलिंग इन स्कैल्प। जो स्कैल्प ब्रेन की कवरिंग होती है उसके अंदर स्वेलिंग आ जाती है, मीन्स सूजन आ जाती है। नेक्स्ट है swelling present at the time of birth. जब बर्थ हो जाता है बच्चे का उसके बाद स्वेलिंग है वो आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट है फ्लूइड में क्रॉस स्यूचर लाइन। फ्लूइड है वो स्यूचर लाइन को क्रॉस कर जाता है। आपको एक इमेज दिखाई दे रही होगी, इसके अंदर जो लिखा हुआ है वो आपको नहीं दिखाई दे रहा है, इसलिए मैं बता देता हूँ। इसमें स्कैल्प की फुल फॉर्म दी हुई है। फर्स्ट है जो ऊपर ही ऊपर लाइन दिखाई दे रही है वो है स्किन, उसके जस्ट नीचे एक लाइन और दिखाई दे रही है वो है ग्लियल एपोन्यूरोसिस। दोनों के बीच में है कनेक्टिव टिश्यू, उसके नीचे है loose areolar connective tissue, just उसके नीचे है पेरीओस्टियम, पेरीओस्टियम के जस्ट नीचे आ जाती है ड्यूरा मैटर, ड्यूरा मैटर से जस्ट नीचे क्या है ब्रेन, पूरा ब्रेन ड्यूरा मैटर के जस्ट नीचे होता है। ड्यूरा मैटर से नीचे फिर आरेक्नॉइड मैटर, आरेक्नॉइड मैटर से जस्ट नीचे पाया मैटर। ऐसे वो तीन मेनिंजेस लेयर है जो ब्रेन को प्रोटेक्ट करती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं no need of treatment. Caput succidenum में ट्रीटमेंट की कोई ज़रूरत नहीं होती है। नेक्स्ट है automatically subside within a week, यानी वन वीक। ये ऑटोमेटिकली सबसाइड होता हो जाता है, मीन्स ये अपने आप ठीक हो जाता है एक वीक के अंदर अंदर। नेक्स्ट है swelling due to fluid collection, यानी कि फ्लूइड कलेक्शन की वजह से स्वेलिंग अराइज होती है। Next because of compression of lymphatic channel and venous drainage. जैसे ही जो लिम्फेटिक चैनल्स है और जो विनस ड्रेनेज हो रहा है, जो विनस ड्रेनेज करने वाली वेंस है उनके ऊपर जब कंप्रेशन होगा, कंप्रेशन की वजह से फ्लूइड है वो बाहर निकल जाएगा और बाहर निकलेगा क्या करेगा, स्वेलिंग कॉज करेगा। नेक्स्ट है increase hydrostatic pressure. Hydrostatic pressure oncotic pressure के अपोजिट लगता है। इसी की वजह से जो वेंस या ब्लड वेसल्स है जो भी है उनके अंदर प्रेशर है वो मेंटेनेंस रहता है। लेकिन जैसे हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर बढ़ गया, हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर बढ़ेगा तो ऑन्कोटिक प्रेशर क्या होगा, कम होगा। जैसे ऑन्कोटिक प्रेशर कम होगा वेसल्स क्या होगी, रप्चर होगी। रप्चर होने की वजह से क्या होगा, जो फ्लूइड है वो एक्स्ट्रा सेलुलर कंपार्टमेंट में चला जाएगा और क्या कॉज करेगा, स्वेलिंग। नेक्स्ट स्वेलिंग, ये स्वेलिंग तो वही है जो फ्लूइड कलेक्शन की वजह से हो रही है। तो ये था Caput succidenum. ऑन्कोटिक प्रेशर में, जो ऑन्कोटिक प्रेशर में मोस्ट एबंडेंट मीन्स सबसे ज़्यादा जो रोल प्ले करता है उस प्रोटीन का क्या नाम है, आपको याद रखना है उस प्रोटीन का नाम है एल्बुमिन, क्योंकि बार बार पूछा हुआ क्वेश्चन है इसलिए बता रहा हूँ। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं cephalohematoma. Cephalohematoma means swelling due to collection of blood, यानी कि ब्लड की कलेक्शन होने की वजह से स्वेलिंग अराइज होना। सिफेलोहेमेटोमा, इसमें दो टर्म्स है, cephal means brain, hematoma means blood का collection, means blood collection in the brain is called cephalohematoma. वैसे अभी लास्ट में बताऊंगा कौन कौन से हेमेटोमाज है जो ब्रेन में होते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अपीयर आफ्टर बर्थ। बर्थ जैसे ये होता है उसके बाद में आपको देखने को मिलेगा। Do not cross the suture line, जो सिफेलोहेमेटोमा है वो स्यूचर लाइन को क्रॉस नहीं करता है। वो इमेज यहाँ पर है जो मैंने बता दी है, स्कैल्प की फुल फॉर्म है और जो ड्यूरामीटर है उसके बाद में ब्रेन है। तो आपको इमेज और दिखा दूंगा, आगे एक और आएगी जिसके अंदर आपको इजीली समझ में आ जाएगा सिफेल हेमेटोमा और Caput succidenum कहाँ पर हो रहा है, कैसे हो रहा है, क्योंकि पेरियोस्टियम और स्कल के बीच सिफेलोहेमेटोमा देखने को मिलेगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं कुछ और जो बच गया है सिफेलोहेमेटोमा में। नो नीड ऑफ ट्रीटमेंट, इसमें भी कोई ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सबसाइड विद इन सिक्स वीक्स, ये ऑटोमेटिकली रिजोल्व या सबसाइड हो जाता है छः वीक के अंदर अंदर। Next, collection of blood because of rupture of small capillaries of fetal head due to friction with pelvis. जब बेबी डिलीवर होता है उस समय पेल्विस की फ्रिक्शन की वजह से जो स्मॉल कैपिलरीज है फीटल हेड की, उनमें रप्चर हो जाता है। रप्चर होने की वजह से ब्लड का कलेक्शन होता है जिससे सिफेलोहेमेटोमा देखने को मिलता है। चलिए वो इमेज देख लेते हैं जिसमें चार कंडीशंस है, हेमेटोमा की चार कंडीशंस है। इसमें ऊपर ही ऊपर दिखाई दे रही होगी आपको Caput succidenum, नेक्स्ट है सिफेल हेमेटोमा, नेक्स्ट है सबग्लियल हेमेटोमा, नेक्स्ट है एपिड्यूरल हेमेटोमा। एक साइड में वही स्कैल्प वाली है लेयर्स, पांचों लेयर्स, स्किन है, एपोन्यूरोसिस है, पेरियोस्टियम है, स्कल है, ड्यूरा है, ब्रेन है। ये कुछ इमेजेस है जो आपको शो कर रही है, ये, ये लेयर इसमें प्रेजेंट है। Caput succidenum, Cephalehematoma, जो भी ये तीनों हिमेटोमाज है और Caput succidenum है, ये इजीली आपको दिखाई दे रहे हैं। अच्छे से समझ लेना कहाँ पर कौन सा हो रहा है। कुछ हिमेटोमाज की हम बात करेंगे अब। फर्स्ट है subgaleal haematoma between the galea aponeurosis and periosteum. जो सबग्लियल हिमेटोमा है वो पेरियोस्टियम और ग्लिया एपोन्यूरोसिस के बीच में प्रेजेंट होता है। Cephalohematoma between the periosteum and skull, commonly caused by vacuum delivery and vertex delivery. जो Cephalehematoma है वो पेरियोस्टियम और स्कल के बीच में होता है। ये कॉमनली कब होता है? जब बेबी की डिलीवरी वैक्यूम के द्वारा हुई हो या फिर वर्टेक्स प्रेजेंटेशन हो, उसकी वजह से जो उसकी डिलीवरी तो हुई है नॉर्मली, बट प्रेजेंटेशन कौन सा था? वर्टेक्स। उसकी वजह से क्या होगा? रप्चर होगी स्मॉल कैपिलरीज मोल्डिंग के टाइम, इसलिए Cephalehematoma अराइज होगा। नेक्स्ट है epidural haematoma between the skull and dura mater. जो एपिड्यूरल हिमेटोमा है, epidural space dura mater and skull के बीच में, मीन्स ड्यूरामीटर के जस्ट ऊपर की ओर एपिड्यूरल, तो एपिड्यूरल हिमेटोमा स्कल और ड्यूरामीटर के बीच में होगा। नेक्स्ट है subdural haematoma between the dura mater and arachnoid mater. Arachnoid mater and dura mater के बीच में सबड्यूरल स्पेस होता है, उसके अंदर अगर ब्लड कलेक्शन हो जाता है उस कंडीशन को कहते हैं सबड्यूरल हिमेटोमा। नेक्स्ट है subarachnoid haematoma between the arachnoid mater and pia mater. Pia mater and arachnoid mater के बीच में जो स्पेस होता है उसे सब आरेक्नॉइड स्पेस कहते हैं। उसके अंदर यदि हिमेटोमा बनता है, मतलब ब्लड का कलेक्शन बनता है, तो उस कंडीशन को सब आरेक्नॉइड हिमेटोमा कहते हैं। नेक्स्ट है othematoma between the skin and the layer of cartilage of the ear. जो ईयर के कार्टिलेज की लेयर है और उसकी स्किन है, उसके जस्ट ऊपर स्किन है, उसके बीच में यदि हिमेटोमा या ब्लड का कलेक्शन होता है तो उस कंडीशन को बोलते हैं ओथमेटोमा। नेक्स्ट है ब्रेस्ट हिमेटोमा, ये ब्रेस्ट में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है पेरिकॉन्ड्रल हिमेटोमा, ये ईयर के अंदर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है पेरियनाल हिमेटोमा, ये एनएस के अंदर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है सब नंगुअल हिमेटोमा, ये नेल के अंदर देखने को मिलेगा। ये थे कुछ हिमेटोमा के टाइप्स। अब देखते हैं कि टर्मिनोलॉजी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। A chignon is a temporary swelling left on an infant's head after a ventouse suction cap has been used to deliver him or her. Means chignon एक टेम्पररी स्वेलिंग होती है बच्चे के हेड पर, जो वेंटस सक्शन कैप के द्वारा अगर किसी बच्चे की डिलीवरी हुई है तो उस कंडीशन में आपको चिग्नोन देखने को मिलेगा।
नेक्स्ट है it is not a sign of serious injury and may take as little as two hours और as long as two weeks to disappear. Means ये किसी सीरियस इंजरी का साइन नहीं है चिग्नोन। चिग्नोन किसी सीरियस इंजरी का साइन नहीं है। अगर ऐसा कहीं आपको देखने को मिलता है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये है वो कंडीशन जो दो घंटे से लेकर डिलीवरी के दो घंटे बाद से लेकर दो वीक के अंदर सबसाइड हो जाती है या डिसअपियर हो जाती है। जो ये चिग्नोन कंडीशन है उसकी मैंने एक इमेज रखी है लास्ट में, आप उसे देखकर समझ सकते हैं कि चिग्नोन कैसा दिखाई देता है और कैसा होता है। ये आपके सामने एक इमेज है जिसके अंदर चिग्नोन की कंडीशन अपीयर हो रखी है। आपको इमेज बेस्ड क्वेश्चन भी दे सकता है कंपटीशन वाला एग्जामिनर, सो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको राइट आंसर करना है। इमेज आराम से देखिए और पूरे लेक्चर को समझने की कोशिश कीजिए। फिर भी नहीं समझ में आता है कमेंट करके मुझे बताइए, मैं दोबारा आपको बताऊंगा। ये था आज का topic caput succidenum and cephalohematoma.